हेलो दोस्तों, आज हम लोग बनाने वाले हैं ब्रेड पिज़्ज़ा, जो कि आप देख सकते हो कितना ज़्यादा डिलीशियस बना है और ये सिर्फ दो मिनट में बन कर के रेडी हो जाता है और झटपट से बन जाता है और सभी को बहुत पसंद आता है। और आज हम ये पिज़्ज़ा बनाएँगे तवा पर, जो कि आप आसानी से घर पर बना सकते हो, झटपट से बन जाएगी और आप सभी को ये बहुत पसंद आएगी। और आप देख सकते हो दोनों तरफ से एकदम अच्छे से पक गई है और हमारा ब्रेड एकदम कुरकुरा रहता है, तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसको बनाने के लिए मैंने ले लिया है वाइट ब्रेड। यहाँ पर मैंने पाँच ब्रेड ले लिए हैं। इसके साथ मैंने एक टमाटर, एक प्याज, एक शिमला मिर्च को बारीक काट कर ले लिया है और चीज़ को मैंने ग्रेट कर लिया है। हमें मोज़रेला चीज़ चाहिए। इसके साथ हमको चाहिए थोड़ा सा बटर। तो हम ले लेंगे एक बड़ा बर्तन, उसमें हम अपनी सब्जियों को ट्रांसफ़र कर देंगे। इसके बाद में अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ी सी चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैंने ले लिया है मिक्स हर्ब। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा ज़्यादा या फिर थोड़ा कम ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच मिक्स हर्ब डाला, एक छोटा चम्मच मैं चिली फ्लेक्स ऐड कर दूँगी। आप तीखापन भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। इसी के साथ हम ऑरिगेनो भी डाल देंगे आधा छोटा चम्मच। इसी के साथ हम डाल दे रहे हैं चाट मसाला। तो आधा छोटा चम्मच के करीब में मैंने चाट मसाला लिया है। इसी के साथ हम डाल देंगे काला नमक। तो आधा छोटा चम्मच मैंने काला नमक भी डाल दिया है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक बड़ा चम्मच जो हमने चीज़ को ग्रेट करके लिया हुआ था। और इसके बाद में इसमें हम डाल देंगे दो छोटा चम्मच तेल। आप कोई भी जो आप तेल खाते हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो दो चम्मच तेल डालने के बाद में हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और बस ये रेडी हो चुका है। अब हम चलेंगे अगले प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है ब्रेड की एक स्लाइस। इसी के साथ हम यहाँ पर ले लेंगे टोमेटो केचप और पूरे ब्रेड में हम इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इस तरीके से पतला पतला फैला देंगे। तो ये हो चुका है। इसके बाद में अब हम अपनी सब्जियों को इसके ऊपर डाल देंगे। तो आप एक दो बड़े चम्मच के करीब में इसमें डाल दीजिए, अच्छे से फैला दीजिए हर तरफ। और इस तरीके से फैलाने के बाद में अब हम इसमें डाल देंगे चीज़। तो चीज़ आप थोड़ी सी कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो। तो हम थोड़ा थोड़ा करके चीज़ को इस तरीके से डाल देंगे और ज़्यादा आपको किनारे नहीं डालना है क्योंकि बाद में ये मेल्ट होकर किनारे अपने आप ही पहुंच जाएगा। तो हम इसको बीच में ही रखेंगे इस तरीके से। और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ये चिली फ्लेक्स और जो हमारे पास ऑरिगेनो वगैरह है, आप थोड़ा थोड़ा ऊपर से डाल सकते हो।
तो हम चिली फ्लेक्स ऑरिगेनो और जो हमारे पास मिक्स हर्ब है तो हम सभी को हल्का हल्का सा इस तरीके से छिड़क देंगे ताकि टेस्ट बढ़ जाता है इससे। तो बस ये रेडी हो चुका है। अब हम इसको सेकने के प्रोसेस में चलेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है तवा। तवा हमारा हल्का सा गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम गर्म होना चाहिए और फ्लेम हम एकदम लो रखेंगे। यहाँ पर मैं लगा रही हूँ बटर तो हल्का सा बटर लगाने के बाद में हम इस पर रख देंगे अपना ब्रेड। इसको ढक कर दो मिनट पका लेंगे। इसको पकने में दो मिनट से ज़्यादा नहीं लगता है और आप ये देखिए कितने अच्छे से हमारा जो चीज़ है वो मेल्ट हो चुका है और ये आप देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। तो मैं इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दूँगी और हमारा एक पिज़्ज़ा बनकर रेडी हो चुका है। तो मैं सेम वे में सभी पिज़्ज़ा को बना करके रेडी कर लूँगी। इसको बनने में दो मिनट से ज़्यादा नहीं लगता है तो आप ध्यान रखना, दो मिनट के बाद आपको इसे निकाल दे रहना है। और मैं आपको एक पिज़्ज़ा को कट करके दिखाती हूँ तो आप देखिएगा, ये बड़ी आसानी से कट जा रहा है। मैंने चाकू से कट किया तब भी बहुत ही आसानी से कट हो गया। और आप ये देखिए कितने अच्छे से हमारा चीज़ मेल्ट हुआ है और हमारा बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा ब्रेड सेक कर भी रेडी हुआ है। अच्छे से पीछे की साइड सिक गया है और हमारा आप देख सकते हो कितना टेस्टी पिज़्ज़ा बन कर के तैयार हुआ है। जब आपको खाना हो तो आप इस तरीके से ऊपर से भी हल्का हल्का जो रेड चिली फ्लेक्स है वो आप डाल सकते हो और बस ये बन कर के तैयार हो चुका है। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना ब्रेड पिज़्ज़ा की रेसिपी, आप सबको बहुत पसंद आएगी और ये झटपट से भी बन जाती है। तो जब भी आप इसे ट्राई करें तो प्लीज़ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much for watching today's video. Bye bye.